विजय रुपाणी ने शनिवार को अपने पद से इस्तीफा दे दिया ऐसा लग रहा है कि भाजपा अपने मुख्यमंत्रियों को बदलने के मिशन पर है पिछले च्छा मईने में पार्टी अपने पांच मुख्यमंत्री बदल चुकी है हाला कि पांचों बदलाओ बेहद आसान रहे और कहीं भी विरोत का सामना नहीं करना पड़ा इससे पहले जुलाई में बीएस यदिरप्पा ने करनाटक के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया था 65 साल के रुपाणी अगस 2016 में मुख्यमंत्री बनाए गए थे जब 75 वर्षिया अनंदी बेन पटेल ने उम्र को आधार बना कर इस्तीफा दिया था रुपाणी के नितरुत्म में ही भाजपा ने पाटिदार आरक्षन अंदोलन के बावजूद 2017 में विदानसभा चुनाओं में जीत हासिन की थी गुजरात में विदानसभा चुनाओं से ठीक एक साल पहले मुख्यमंत्री के पद छोड़ने को लेकर कई सवाल खड़े हो गए है रुपाणी के स्थीफे की मुख्य वज़ा उनके नौन परफॉर्मेंस से जोड़ा जा रहा है सूत्र इसे कोर्स करेक्शन कह रहे हैं केंद्री नितित्व रुपाणी के पफॉर्मेंस से संतुष्ट नहीं था स्ट्राटेजी सिंपल है अगर राजमेने नितित्व के खिलाफ कोई विरोध है तो उसे अभी ही खत्म किया जाए चुनाओं का इंतदार न किया जाए उत्राखंड और कर्नाटक में हम ऐसा देख चुके हैं कर्नाटक में यदिरप्पा को हटाया गया और उत्राखंड में दो-दो रावत को पिछले दिनों खबरे आई थी कि राश्ट्रिय स्वयम सेवक संग रुपानी से खुश नहीं है संग का या फीड़बैक भी रुपानी के खिलाफ गया संग का जमीनी सर्वे मुख्यमंत्री के खिलाफ पैदा हुई नाराजगी दिखाता है सूतर बताते हैं कि संग के फीड़बैक के आधर पर पार्टी अगले चुनाओं में कम से कम 50 विदानसवा छेत्रों में उमिदबारों के चेहरे बलल सकती है कई विधायकों के टिकेट कटना भी तय बताया जा रहा है गुजरात में COVID-19 को लेकर मिस मैनेजमेंट देखने को मिला पिछले साल खबरे आई थी कि खुद मोदी और शाह भी रुपानी से नाराज थे गुजरात के निर्दलिय विधायक जिग्रेशन मेवानी ने कहा कि गुजरात के लोगों को अच्छा लगता यदि रुपानी COVID-19 संकट से निपटने में नाकामी की वज़ा से स्थीफा दे देता है यह स्थीफा तो 2022 के विधानसभा चुनाओं को लेकर लिया गया है भाजपा ने रुपानी को विधानसभा चुनाओं से ठीक एक साल पहले हटाया है पार्टी ने 2017 में भले ही रुपानी के नित्वत में सरकार बनाई थी उसकी सीटें दो अंकों में रह गई थी रुपानी से पार्टीदार अंदोलन का गढ़ रहे सौराश्र में अपना दबदबा बढ़ाने की उमीद की गई थी रुपानी को जब अगस्द 2016 में अमिच शान ने मुख्यमंत्री के तौर पर चुना तो लग रहा था वे पार्टीदार अंदोलन को दबा देंगे पर ऐसा नहीं हुआ रुपानी जैन बनिया कम्यूनिटी से तालूक रखते हैं जिसकी गुजरात की आबादी में हिस्सेदारी पांच पतिशत है 2016 में रुपानी को न्यूट्रल कैंडिडेट के तौर पर आगे बढ़ाया गया था उमीद की जा रही थी कि वे बाकी समुदायों के साथ सामन जस्से बिठा लेंगे पर वे ऐसा नहीं कर सके रुपानी के खिलाफ कुछ समुदायों के नेता लामबंद भी हो रहे थे गुजरात में अगले साल दिसंबर में विठान सबा चुनाओ होने हैं उससे पहले राज की मुख्यमंत्री विजरुपानी ने इस्तीफा दे दिया इसी पैटन पर 2017 चुनाओ से पहले मुख्यमंत्री आनंदी बेन पटेल ने भी इस्तीफा दे दिया था चुनाओी पंडितों का मानना है कि सीम बदल कर बीजेपी एंटी इंकम्मेंसी के असर को कम करने की कोशिश कर रहा है हमने पिछले तीन विजरुपानी के इस्तीफे की वज़ा और साफ हो जाती है पिछले तीन चुनाओ में बीजेपी की सीटे लगतार कम हो रही है और कॉंग्रिस बढ़त हास्त कर रही है 2007 में बीजेपी ने 117 सीटे जीती थी जो 2017 के चुनाओ में घटकर 99 बची कॉंग्रिस ने 2007 के चुनाओ में 69 सीटे जीती थी जो 2017 के चुनाओ में बढ़कर 77 हो गई दिसंबर 2022 में गुजरात की 182 सीटों पर चुनाओ होने है बहुमत का आकड़ा 92 है और बीजेपी के फास फिलाल 99 सीटे है पार्टी ने 2017 विदान सुबा चुनाओ में 16 सीटों पर 5000 से कम वोट के अंतर से जीत दर्ज की थी अगर इस बार एंटी इंकम्बेंसी की वज़ा से बीजेपी की 16 सीटे भी कम हो जाती हैं तो उनकी संग्या 83 बचेगी इसी तरह 32 ऐसी सीटे हैं जहां तीसरे नंबर आने वाले पत्याशी को मिले वोट जीत हार के अंतर से ज्यादा है ऐसी 18 सीटों पर बीजेपी जीती है ऐसे में 18 सीटे भी कम हो जाती हैं तो पार्टी का आकड़ा 81 सीट बचेगा ऐसे में बीजेपी बहुमत के आकड़े से दूर रह जाएगी और गुजरात में बना पार्टी का किला ड़ा सकता है इससे पहले भी भाजपा ने कुछ मुख्यमंत्रियों से इस्तिफा लिया था आईए उनके बारे में जानते हैं यदिरुपा ने 76 वर्ष की उम्र में 26 जुलाई 2019 को करनाटक के मुख्यमंत्री पद की शपत ली थी भाजपा ने तै कर रखा है कि 75 वर्ष में निताओं को रिटार्मेंट देना है पर यदिरुपा इसके अपवाद साबित हुए उन्होंने करनाटक में भाजपा के लिए कई रिकॉर्ड बनाए वे भाजपा के नितत्र वाले NDA के 18 मुख्यमंत्रियों के साथ ही पार्टी के पदाधिकारियों और केंद्री मंत्रियों से भी सबसे बुजर्ग रहे उन पर मुख्यमंत्री पद छोड़ने का दवाव बन रहा था 16 जुलाई को उन्होंने प्रधान मंत्री नरेंद मोदी से बुलकात की और उसके बाद सहीं अफवाहों का दौर शुरू हो गया था हाला कि यदुरपा पतरकारों से बादचीत में इन दाओं को खारिच करते रहे और 26 जुलाई को उन्होंने इस्तीफा दे दिया दूसरा त्रिवेंद सिंग रावत 10 मार्च को उत्रा खंड में त्रिवेंदर सिंग रावत की जगा तीरत सिंग रावत को मुख्य मंत्री बना दिया गया था हरिद्वार में कुम्भ मेले के दौरा निया बदलाव हुआ था सूतरों का कहाना है कि इस बदलाव की बड़ी वज़ा हरिद्वार कुम्भ में कोविड नाइंटीन का मिस मैंजमेंट रहा था त्रिवेंद्र से कई सादूसंद भी नाराज हो गए थे और उन्होंने भी इस्तीफे की मांग की थू तीसरा सर्वानन सोनोवाल भाजपा ने दोधार सोनोवाल में असम विदान सबा चुनाव सर्वानन सोनोवाल के नितित्व में लड़ा उस समय वेकेंद्री मंत्री थे इसके बाद उन्हें मुख्यमंत्री बनाकर असम भेजा गया भाजपा ने पहली बार असम में अपनी सरकार बनाई थी सोनोवाल पांच साल मुख्यमंत्री रहे इसके बाद धी 2021 के चुनाओं में पार्टी ने सोनवाल को मुख्यो मंतरी पदके उम्मिद्वार के तौर पर प्रोजेक्ट नहीं किया! भाजपा नए मुख्यो मंतरी के तौर पर सोनवाल या हिमंता विस्वा सर्मा मैं से एक को चुनने को लेकर पसो पेश में थी! शुनाओ के नतीजे दो मैई को घोशित हुए और इसके बाद हिमंता का ना मुख्यो मंतरी के तौर पर घोशित हुआ इसके बाद साथ जुलाई को केंद्री कैबिनेट में फेर बदल के समय सोनोवाल को मंतरी बनाये गया इसके बाद तीरत सिंग रावत भाजपा के जिन पाँच मुख्यो मंतरी को बदला गया है उनमें उत्राखंड के मुख्यो मंतरी तीरत सिंग रावत का कारेकाल सबसे छोटा रहा उन्होंने दस मार्च को पदभार ग्रहन किया और दो जुलाई को इस्तीफा दे दिया वे तीन महिने भी कुर्सी पर नहीं रह सके तीरत गड़वाल से लोगसवा सांसत थै दावा या भी किया गया कि उत्राखंड में एक साल बाद चुनाव होने थे इस वज़ा से चुनाव आयो किसी भी विदानसवा सीट पर उप चुनाव नहीं करवाने वाला था अगर तीरत मुक्यमंतरी बने रहते तो उनके लिए विदानसवा सादस से बन पाना मुश्किल हो सकता था कानूनन उन्हें 10 सितमबर तक किसी भी सिती में विदानसवा का सादस से होना अवश्चिक था तीरत के बाद पुशकर सिंग धामी को राजिका मुख्यमंत्री बनाया गया तीरत अब भी लोकसभा सदस्थे हैं एक्सपर्ट्स कहते हैं कि राजनीतिक पार्टियां मुख्यमंत्री बदल कर चार साल में पैदा हुई मुख्यमंत्री के खिलाफ पैदा हुई नारादगी का पता चलता है तो वो इस तरह के परिवतन के लिए कहती है दो अपते पहले ही संग प्रमुख मुहन भागवत गुजरात दौरे पर गए थे यहां उन्होंने प्रदेश अध्यक्ष सियार पाटिल समित कई निताओं के साथ बैटक की थी भागवत के दौरे के बीच जनमाश्मी के दिन सुरेश सोनी ने गुजरात में अमिश्ता से मुलाकात की थी इसके बाद सहीं गुजरात में मुख्य मंत्री को बदलने की चर्चा चल रही थी गुजरात में भाचपा 1995 में पहली बार सत्ता में आई थी उस वक्त केशु भाई पटेल राजे के मुख्य मंत्री बने महज 221 दिन बाद ही उनकी जगा सुरेश महता मुख्यमंत्री बनाये गया दरसल संकर सिंग वागेला और दिलिप पारिक का ग्रूप वागेला को मुख्यमंत्री बनाने की मांग कर रहा था उनके विद्रो को दबाने के लिए केशु भाई की जगा मेता को मुख्यमंतरी बनाया गया भाजपा का ये फैसला भी जादा काम नहीं आया एक साल बीटते बीटते वागेला बगावत करके अलग हो गये और भाजपा सरकार गिर गई वागेला मुख्यमंत्री बने लेकिन वो भी कारेकाल पुरा नहीं कर सके 1990 में मद्यावदी चुनाव हुए और भाजपा 182 में से 117 सीट जीत कर फिर से सत्ताव में आई इस बार केशु भाई पटेल मुख्यमंत्री बने केशु भाई इस बार भी अपना कारेकाल पुरा नहीं कर सके 2002 में होने वाले चुनाव से एक साल पहले भाजपा हाईकमान ने उनकी जगा नरेंदर मोदी को मुख्यमंत्री बनाया मोदी के नितित में भाजपा को 2002 के चुनाव में जीत मिली मोदी पहले भाजपाई मुख्यमंत्री रहे जिन्होंने एक नहीं बलकि दो दो कारेकाल पूरे किये 2014 में प्रधान मंत्री बनने तक मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री रहे लेकिन मोदी के केंद्र की राजनीती में जाने के बाद भाजपा फिर उसी पैटन पर लौट आई है जिसमें चुनाव से करीब एक साल पहले मुख्यमंत्री बदल दिया जाता है ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ गुजरात में होता है इसे हाल के कुछ उधारणों से समझा जा सकता है जैसे उत्राखंड में मार्च 2022 में चुनाओ है उससे करीब एक साल पहले भाजपा ने त्रिवेंद्र सिंग रावत की जगा तीरत सिंग रावत को मुख्यमंत्री बना दिया करनाटक में भी हाल ही में B.C. यविरप्पा की जगा बसवराज बुम्माई को मुख्यमंत्री बनाया है करनाटक में भी माई 2023 में चुनाओ होने है गुजरात की बात करें तो 1967 में वे दूसरे विदानसभा चुनाओ के बाद से एक विदानसभा कारियाने में एक से ज़्यादा मुख्यमंत्री बनने का चलन्ज शुरू हो गया था दूसरी विदानसभा के दौरान कॉंग्रेस के तीन मुख्यमंत्री बने चौती विदान सभा में भी कॉंग्रेस ने चुनाओं से एन पहले मुख्यमंत्री बदल दिया था पांचवी विदान सभा में तीन मुख्यमंत्री बने हलाकि हर बार अलग पार्टी का नेता सीम बना 1980 से 1985 के दौरान सोलंकी सीम रहे सोलंकी के नाम सबसे कम समय के लिए सीम रहने का भी रिकॉर्ड है 1989 में वो महज 83 दिन के सीम बने थे सोलंकी के बाद नरेंद्र मोदी गुजरात के ऐसे तीसरे निता थे जिनोंने मुख्यमंत्री के रूप में 5 साल का कारेकाल पूरा किया मोदी ने एक करिश्मा दो बार किया ऐसा भी नहीं है कि ये चलन सिर्फ गुजरात या भाजपा में है देश के बाकी राजियों और कॉंग्रिस में भी इस तरह के कई उधारण है जिसमें चुनाओं से पहले मुख्यमंत्री को बदल दिया गया इसी के साथ आज का ये खबर समाप्त होता है अगर आपको ये वीडियो पतंद आया तो फ्लीज इसे लाइक कर दे और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें तो मिलते हैं कल कुछ और नहीं हो तादा खबरों के साथ धन्यवाद